विलासपुर नाम के एक गांव में सुषमा अपनी दो बेटियों के साथ रहती थी। कुछ साल पहले एक सड़क दुर्घटना में उसके पति का निधन हो गया था, जिसके बाद सुषमा ने लोगों के घरों में काम करके अपनी बेटियों का पालन पोषण किया, लेकिन पैसों की कमी के कारण उसे अपनी बड़ी बेटी बबली की पढ़ाई बचपन में ही छुड़वानी पड़ी।
कैसी हो सुषमा बहन? पंडित जी ने बहुत अच्छा रिश्ता बताया था। लड़का बहुत अच्छी नौकरी करता है। अगर तुम्हें अपनी बेटी की शादी करनी हो तो मैं पंडित जी से कहकर रिश्ते की बात चलवाऊं?
हाँ हाँ सुनीता बहन, अब मेरी दोनों बेटियां शादी के लायक हो गई हैं। पहले तो मैं अपनी बड़ी बेटी बबली की शादी करूंगी, तुम उनसे बबली के रिश्ते की बात कर लो।
मैं उनसे बबली के रिश्ते के बारे में बात तो कर लेती, लेकिन उन्होंने कहा कि लड़की पढ़ी लिखी होनी चाहिए। बबली तो ज्यादा पढ़ी लिखी है नहीं। एक काम करो, तुम उन लोगों से अपनी छोटी बेटी आशा के रिश्ते की बात चला लो। इस साल तो आशा ने बीए भी पास कर ली है।
लेकिन सुनीता बहन, मैं बड़ी बेटी से पहले छोटी बेटी की शादी नहीं कर सकती। अगर मैंने ऐसा किया तो सबको तो यही लगेगा ना कि मेरी बबली में कोई कमी है।
बात तो तुम्हारी भी ठीक है। वैसे मेरे नैनीहाल में एक बहुत अच्छा लड़का है, फैक्ट्री में काम करता है, महीने के आठ दस हजार कमा लेता है। है तो देखो गरीब ही, लेकिन बबली जितनी पढ़ी हुई है उस हिसाब से उसके लिए अच्छी नौकरी वाला लड़का मिलना मुश्किल है। मैं तो कहती हूँ इस रिश्ते को हाथ से मत जाने दो। तुम बोलो तो मैं उस लड़के के साथ बबली के रिश्ते की बात चला दूं।
बात तो तुम्हारी भी ठीक है सुनीता बहन, मैंने भी बहुत जगह बबली का रिश्ता तय करने की कोशिश की, लेकिन हर कोई कम पढ़ा लिखा होने की वजह से रिश्ते के लिए मना कर देता है। अब कम पैसा कमाने वाला हो तो चलो कम पैसा कमाने वाला ही सही, इन दोनों की शादी तो अब मुझे करनी ही पड़ेगी, वरना कब तक मेरी बेटियां कुंवारी बैठी रहेंगी। सुषमा अब सुनीता के बताए हुए रिश्ते को पक्का कर देती है और अपनी दोनों बेटियों की शादी एक ही दिन एक ही मंडप में करवा देती है और उसकी दोनों बेटियां विदा होकर अपने अपने ससुराल चली जाती हैं। उनकी शादी को कुछ दिन बीत जाते हैं, तभी एक दिन सुषमा के पास उसकी बड़ी बेटी बबली का फोन आता है।
कैसी हो माँ? बहुत दिन हो गए तुमसे मिले हुए। सोच रही थी कि आज तुमसे मिलने आ जाऊं।
हाँ बेटा, मुझे भी तुम दोनों की बहुत याद आ रही है। तू अपने साथ साथ आशा को भी ले आ और आज रात तुम दोनों यहीं रुक जाना।
ठीक है माँ, मैं आशा को फोन करके बोल देती हूँ, आज हम दोनों तुम्हारे पास ही रुक जाएंगे।
अब बबली आशा को फोन करती है और आशा भी अपनी माँ से मिलने के लिए अपने घर से रवाना हो जाती है।
माँ, अभी तक आशा आई नहीं क्या? मुझे लगा वो तो मुझसे भी पहले आ गई होगी।
वो भी आ जाएगी, पहले तू आकर बैठ मेरे पास। सुषमा और बबली आपस में बातें कर ही रही होती हैं कि तभी उनके घर के बाहर हॉर्न की बहुत तेज आवाज़ होती है और सुषमा की छोटी बेटी आशा अपनी बहुत महंगी गाड़ी से उतरकर अंदर आती है। कैसी हो माँ? मुझे आने में देर हो गई, क्या करूं, रास्ते में ट्रैफिक ही इतना ज्यादा था।
रास्ते में ट्रैफिक था तो तू पैदल चलकर आ जाती। वैसे भी तेरा ससुराल तो यहाँ से थोड़ी ही दूरी पर है।
कैसी बात कर रही हो दीदी, घर में इतनी सारी गाड़ियां होते हुए मैं पैदल क्यों आऊंगी? और वैसे भी मेरे ससुराल वालों को पसंद नहीं कि उनकी इकलौती बहू बिना गाड़ी के कहीं आए जाए। खैर, मैं आपको यह सब क्यों कह रही हूँ, आपके ससुराल में तो एक ढंग की बाइक तक नहीं है, इसीलिए तो आप हर जगह बस या फिर पैदल ही जाती हैं। ये तू कैसे बातें कर रही है आशा, तुम दोनों सगी बहनें हो, इस तरह अपनी बड़ी बहन का मजाक उड़ाना क्या तुझे शोभा देता है? अगर तेरी जगह मैंने इसे पढ़ाया लिखाया होता तो आज तेरी जगह इसकी उस घर में शादी हो गई होती। अरे माँ, तुम तो सीरियस ही हो गई, मैं तो दीदी के साथ थोड़ा मजाक कर रही थी।
कोई बात नहीं आशा, चलो तुम और मैं मिलकर आज माँ के लिए खाना बनाते हैं। उसके बाद हम तीनों मिलकर पहले की तरह खाना खाते हुए ढेर सारी बातें करेंगे।
खाना बनाने की क्या ज़रूरत है, मैं रेस्टोरेंट से ऑर्डर कर देती हूँ। बताइए आप दोनों को क्या-क्या खाना है? मुझे आज मेरी बेटियों के हाथ का खाना खाना है, इसीलिए रेस्टोरेंट से नहीं, तुम दोनों ही मेरे लिए खाना बनाओ। क्या माँ तुम भी, रेस्टोरेंट में इससे भी अच्छा खाना मिलता है और अलग-अलग वैरायटी का खाना मिलता है। तुम बताओ मुझे क्या खाओगी, मैं अभी मंगवा देती हूँ। अब वैसे भी मेरे ससुराल में तो कुक खाना बनाती है, इसीलिए मेरी खाना बनाने की आदत तो अब छूट गई।
कोई बात नहीं आशा, तुम बैठ जाओ, आज मैं हम तीनों के लिए खाना बना देती हूँ।
अब बबली सबके लिए खाना बनाकर लाती है, लेकिन आशा जैसे ही उस खाने का पहला निवाला खाती है वैसे ही उस खाने को जमीन पर थूक देती है। अरे नहीं नहीं, लेकिन ये कैसा बेस्वाद खाना बना है आपने, इसमें तो कोई फ्लेवर ही नहीं। मैं तो अपने लिए चाइनीज ऑर्डर कर रही हूँ, आप दोनों ही खाओ ये गरीबों वाला खाना। आशा का ऐसा व्यवहार देखकर बबली और सुषमा को बहुत बुरा लगता है। सुषमा आशा को कुछ कहने वाली होती है कि तभी बबली छोटी बहन की नासमझी समझकर माँ को रोक देती है।
कोई बात नहीं आशा, अगर तुम्हें ये खाना पसंद नहीं आया तो तुम बाहर से ऑर्डर कर लो, कोई बात नहीं।
अब खाना पीना खाकर बबली सारे बर्तनों को साफ करके अच्छी तरह जमा देती है और आशा से कहती है,
आशा, तुम इस ड्राइवर को जाने के लिए क्यों नहीं कह रही? इसे बोलो कि कल सुबह तुम्हें लेने आ जाएगा।
अरे नहीं नहीं, मैं रात को यहाँ नहीं रुक सकती, मैं अभी थोड़ी देर बाद चली जाऊंगी।
क्यों, क्या हुआ? कुछ काम आ गया क्या? मैंने कहा तो था कि आज रात हम दोनों माँ के पास ही रुकेंगे।
अ, हाँ हाँ, आपने कहा था, लेकिन वो क्या है ना, मुझे बिना एसी के सोने की आदत नहीं, और यहाँ यहाँ तो ढंग का कूलर भी नहीं है, इसीलिए पूरी रात मैं यहाँ नहीं रुक पाऊंगी। इतना कहकर आशा अपना बैग उठाकर वहां से चली जाती है और बबली और सुषमा उसे देखती ही रह जाती हैं। मैं नहीं जानती थी कि अमीर घर में शादी करने के बाद मेरी बेटी में इतना घमंड आ जाएगा।
माँ, तुम ज्यादा मत सोचो, थोड़े दिन बाद सब ठीक हो जाएगा। छोटी है ना, कुछ समय बाद वो भी सब समझने लगेगी। तुम बैठो, मैं तुम्हारे सर में तेल लगा देती हूँ।
अब बबली अपनी माँ के सर में तेल लगाती है और दोनों माँ बेटी रात भर बातें करते हुए कब सुबह हो जाती है पता ही नहीं चलता। बबली दोनों के लिए नाश्ता बनाती है और नाश्ता करके अपने ससुराल वापस आ जाती है। कुछ दिनों बाद बबली की तबीयत अचानक खराब हो जाती है और वह आशा के पास फोन करती है।
आशा, मेरी तबीयत बहुत खराब है, तुम थोड़े दिन के लिए यहाँ आ जाओ। यहाँ मेरा ध्यान रखने वाला कोई भी नहीं है, ये भी दिन भर काम पर रहते हैं, इसलिए ठीक से मेरी देखभाल नहीं कर सकते।
दीदी, मैं आपके यहाँ तो आ जाती, लेकिन आपके एसी नहीं है, डिश वॉशर भी नहीं होगा और वॉशिंग मशीन भी नहीं होगी ना। मैं तो आपके वहाँ आकर इतना काम नहीं कर पाऊंगी। आप बोलो तो मैं काम वाली भेज सकती हूँ। आशा का जवाब सुनकर बबली को बहुत दुख होता है और वह आशा से कहती है,
रहने दो आशा, मुझे तुम्हारी काम वाली की कोई जरूरत नहीं है। मैं कुछ दिन के लिए माँ को ही अपने पास बुला लूंगी।
अच्छा ठीक है दीदी, अब मैं फोन रखती हूँ, मुझे किटी पार्टी के लिए देर हो रही है। अब बबली अपनी माँ के पास फोन करती है और बबली की तबीयत की खबर सुनकर उसकी माँ जल्द से जल्द उसके पास आ जाती है और उसका खूब ध्यान रखती है। कुछ ही दिनों में बबली बिल्कुल ठीक हो जाती है। तभी उसकी माँ उससे कहती है, बेटा अब तो तेरी तबीयत बिल्कुल ठीक हो गई है, अब मुझे चलना चाहिए, तू अपना ध्यान रखना।
माँ, मैं जानती हूँ इस बात के लिए तुम मानोगी तो नहीं, लेकिन मैं फिर भी चाहती हूँ कि तुम अब मेरे और राजवीर जी के साथ ही रहो। कब तक तुम अकेली रहोगी? अगर तुम्हें कुछ हो जाता है तो वहां तुम्हारा ध्यान रखने वाला भी कोई नहीं है।
नहीं बेटा, तेरी तबीयत खराब थी इसीलिए इस मजबूरी में तेरे ससुराल रुक गई, वरना हमारे यहाँ तो लड़की के ससुराल में एक रात रुकना भी पाप माना जाता है। अगर मैं तेरे साथ रहने लगी ना तो आसपास के लोग मुझे क्या कहेंगे।
माँ जी, जैसे आप बबली की माँ हो, वैसे ही मेरे लिए भी आप माँ के समान हो। बबली जो कह रही है बिल्कुल ठीक कह रही है। मैं नहीं चाहता कि आप अकेले घर में रहो। आप हम दोनों के साथ ही रहो ना। माना मैं थोड़ा कम कमाता हूँ, मेरा घर भी छोटा है, लेकिन मैं सब संभाल लूंगा। मैं अब आपको यहाँ से कहीं भी नहीं जाने दूंगा। अपनी माँ की तरह ही आपका भी ध्यान रखूंगा।
बबली और राजवीर जिद करके सुषमा को अपने पास ही रोक लेते हैं और खूब अच्छी तरह उसकी देखभाल करते हैं। ऐसे ही कुछ समय बीत जाता है, लेकिन इस समय के बीच सुषमा की छोटी बेटी आशा कभी एक फोन करके भी उसकी हालचाल नहीं पूछती। यहाँ तक कि जब भी वह लोग उसे फोन करते, वह उनका फोन तक नहीं उठाती। मुझे तो आशा की चिंता हो रही है, ना तो वह खुद हमारे पास फोन करती है और ना ही हमारा फोन उठाती है। बबली, आज तू और मैं दोनों उसके ससुराल चलते हैं, देख कर आते हैं कि सब कुछ ठीक भी है या नहीं। अब सुषमा और बबली आशा के ससुराल जाते हैं। तभी बाहर से उनकी नजर घर की खिड़की से उनके ड्राइंग रूम में पड़ती है, जहां आशा खूब हंसी खुशी से किसी से फोन पर बात कर रही थी। तभी उनके घर का नौकर उन दोनों के पास आता है।
आ, जी कहिए, आपको किससे मिलना है?
मैं आशा की माँ हूँ, तुम हमें अंदर ले चलो।
आप एक मिनट इंतजार कीजिए, मैं इन सबसे पूछे बिना मैं किसी को भी अंदर नहीं लेके जा सकता।
अब नौकर घर के अंदर जाता है और आशा को उन दोनों के आने की खबर देता है। एक काम करो, उन दोनों से जाकर कह दो कि मैं घर पर नहीं हूँ और यहाँ से वापस भेज दो। नौकर बाहर जाकर उन दोनों से यही कहता है तो वह दोनों समझ जाती हैं कि आशा उन दोनों से मिलना ही नहीं चाहती। आशा के ऐसे व्यवहार से उनके दिल को बहुत ठेस पहुंचती है। वे दोनों बिना कुछ कहे वहां से चली जाती हैं। तभी शाम को उनके पास आशा का फोन आता है। दीदी, अचानक मेरी तबीयत बहुत खराब हो गई है, मैं सिटी हॉस्पिटल में हूँ। संदीप जी भी काम के सिलसिले में शहर से बाहर गए हुए हैं, आप जल्दी से सिटी हॉस्पिटल आ जाइए। आशा की बात सुनते ही बबली और सुषमा जल्दी से हॉस्पिटल जाते हैं और कुछ दिन तक बबली और सुषमा अस्पताल में ही आशा के साथ रुकते हैं। उसके मन में अपने लिए इतनी चिंता और प्यार को देखकर आशा को अपनी गलती पर बहुत पछतावा होता है और वह उन दोनों से माफी मांगती है। आप दोनों मुझे माफ कर दीजिए, मेरे अंदर पैसों का घमंड आ गया था। पैसों के अहंकार में मैं ये भी भूल गई कि आप दोनों ने ही बचपन में मेरा इतना ध्यान रखा, मेरी हर ज़रूरत को पूरा किया। दीदी ने तो मेरे लिए अपनी पढ़ाई तक छोड़ दी ताकि मैं अच्छे से पढ़ पाऊं। मुझे माफ कर दीजिए। उस दिन जब आप दोनों घर आए तब मैंने आप लोगों को देखकर नज़रअंदाज किया और कहा मैं घर पर नहीं हूँ। ये सब कहते हुए आशा की आंखों में आंसू आ जाते हैं। तभी सुषमा और बबली उसके पास जाकर उसके आंसू पोंछते हैं और उसे अपने सीने से लगा लेते हैं।
कोई बात नहीं पगली, गलती तो सबसे होती है।
तूने अपनी गलती को मानकर अपनी गलती को सुधार लिया, इससे अच्छा और क्या हो सकता है।
माँ, आप भी मुझे माफ़ कर दीजिए। पैसों के अहंकार में मैं ये भी भूल गई कि आप मेरी माँ हैं। मैंने तो आपसे फ़ोन पर बात करना भी छोड़ दिया, आपका हाल चाल लेने भी नहीं आई। समझ नहीं आ रहा कि मैं किस मुंह से आपसे माफ़ी मांगूं। बेटा, तू मेरी बच्ची है, मैं तुझसे नाराज़ नहीं हूँ, लेकिन एक बात हमेशा याद रखना, कभी भी पैसों को अपने रिश्तों से ज़्यादा अहमियत मत देना, क्योंकि समय आने पर तुम्हारे अपने ही तुम्हारे काम आते हैं। पैसा तुम्हारी ज़रूरतें पूरी कर सकता है, लेकिन एक परिवार की कमी कभी पूरी नहीं कर सकता। सुषमा की बातें सुनकर आशा की आंखों में आंसू आ जाते हैं और वो उसके सीने से लग जाती है। उस दिन से आशा अपने पैसों का घमंड छोड़ देती है और खुद के व्यवहार में सुधार लाती है और सबके साथ हंसी खुशी मिलकर रहने लगती है।
हाँ हाँ मधु, बस अभिषेक का एडमिशन कराना है। हाँ हाँ क्यों नहीं, अगर तू कहे तो मैं थोड़े दिन रुककर शहर देख लूंगी। चल फिर ठीक है, तू अगले हफ्ते सोमवार तक पहुंच जा। आशा और मधु ने फोन रख दिया। आशा और मधु दोनों बहनें थी और आशा गांव में रहती थी और मधु एक बहुत बड़े शहर में। आशा के बेटे ने बारहवीं अच्छे नंबरों से पास की थी और वो चाहती थी कि आगे की पढ़ाई वो शहर में करे, इसलिए उसने अपनी बहन से मदद मांगी। मधु ने ना चाहते हुए भी हाँ बोला, क्योंकि आशा ने पहले ही ये बात अपने माता पिता को बता दी थी और आशा की माँ ने मधु से कहा था कि उसका दिल मत तोड़ना, उसके बेटे का एडमिशन करा देना। अगले हफ्ते मेरी बहन आ रही है, मैं मना करना चाहती थी लेकिन अब क्या करूं, मेरे बाबा ने बोला तो मना नहीं कर पाई।
तुम जानो या बहन जाने, मुझे बीच में मत घसीटना। मैं बस तुम्हें बता दूंगा कि इस कॉलेज में एडमिशन करा लो। मुझे नेहा का भी एडमिशन कराना है। मैं अपनी बेटी का पहले देखूंगा या उसका?
मैं भी कहाँ चाहती थी, अब आ रही है तो क्या कर सकती हूँ। एक हफ्ते बाद आशा अपने पति और बेटे के साथ मधु के यहाँ आती है। वो पहली बार मधु के यहाँ आ रही थी। आज तक जब भी बहनों की बातें होती थी तो या तो फोन पर होती थी या वो अपनी माँ के घर मिलते थे। बड़ा आलीशान सा घर देखकर आशा मधु को मुबारकबाद देती है। बस ये सब तो इनकी मेहनत का नतीजा है। इनका शुरू से ही अरमान था कि घर हो तो बस बड़ा हो और पूरी तरह सजा हो। बेतरकीब घर तो इन्हें बिल्कुल भी पसंद ही नहीं आता। चलो तुम लोग बैठो, मैं तुम लोग के लिए खाने पीने का इंतजाम करती हूँ। मधु आवाज देकर नौकर को बुलाती है। दोनों हाथ जोड़कर वहां पर खड़े हो जाते हैं। तब मधु बताती है कि खाने पीने का लेकर आओ और उसके बाद आशा और उसकी फैमिली को गेस्ट हाउस में ले जाओ। आशा भी पढ़ी लिखी थी। बहन के मुंह से गेस्ट हाउस सुनकर उसे थोड़ा सा बुरा लगा। उसे तो लगा था कि बहन उसे अपने साथ रखेगी।
फिर वो दोनों बहनें बहुत सारी बातें करेंगी। चाय पानी पीने के बाद आशा गेस्ट हाउस में जाती है।
मौसी का घर कितना बड़ा है, बस मेरा एडमिशन हो जाए, क्या पता मैं मौसी के यहीं रहूं। देखो अभिषेक, क्योंकि हमें शहर के बारे में बिल्कुल भी पता नहीं था, इसलिए हमने उनसे मदद मांगी, लेकिन किसी को भी परेशान करने की जरूरत नहीं है। तुम हॉस्टल में रहोगे और मैं सारा खर्चा उठाऊंगा। ठीक है बाबा।
और उधर मधु, नेहा, अभिषेक तुम्हारी मौसी का लड़का है, उसे थोड़ी एडमिशन में मदद करना। क्या मम्मी, मैं अपना एडमिशन देखूं या उसका एडमिशन देखूं? फूहर गंवार कहीं का। कपड़े देखें क्या पहन कर आया है, और बालों में ढेर सारा तेल। मैं उसके साथ किसी भी कॉलेज में नहीं जाऊंगी। बेटा, रिश्तेदारी है, निभानी पड़ती है, तो आप निभाओ ना, मुझे क्यों बीच में घसीट रही हो? मधु अपने पति से कहती है। उसका पति कहता है कि वो ठीक तो कह रही है, वो उसके साथ घूमती फिरती कितनी बुरी लगेगी। तुम्हारी बहन है, तुम्हारा भांजा है, तुम जाकर उसका एडमिशन कराओ। मधु मन मारकर रह जाती है। अगले दिन वो अभिषेक उसके माता पिता के साथ एक कॉलेज में जाती है और वहां पर फॉर्म भरवाती है। अभिषेक एक बहुत ही होनहार विद्यार्थी था और उसने अपनी बारहवीं 96% मार्क से क्लियर की थी, इसलिए उसको एडमिशन में कोई दिक्कत नहीं आने वाली थी, ये बात वो जानता था। और वहीं नेहा के नंबर 75% आए थे, लेकिन उसके पिता ने अपनी पहुंच से उसका एडमिशन एक बड़े कॉलेज में फिक्स कर दिया था। कॉलेज के एडमिशन की प्रक्रिया पूरी हो चुकी थी। अभिषेक ने अपनी मौसी को शहर घुमाने के लिए बोला। वैसे तो शहर में ऐसा कुछ खास है नहीं, चार हिस्टोरिकल प्लेस हैं, कुछ मॉल अच्छे हैं और कुछ मार्केट अच्छी है, लेकिन बच्चे यहाँ पर खर्चा बहुत होता है। और तुम तो जानते ही हो कि गांव में सामान खरीदना तो बहुत आसान होता है, लेकिन इतने पैसे में तो यहाँ पर एक पैंट शर्ट ही आती है। पैसे की कोई टेंशन नहीं है मधु दीदी, अभिषेक पहली बार यहाँ आए हैं इसलिए थोड़ा सा एक्साइटेड हो रहा है। तभी मधु का पति भी वहां आ जाता है तो आशा का पति उसके पति से कहता है।
भाई साहब, एक हफ्ता हो गया हमें यहाँ आए हुए, आप तो इतने बिजी हैं, पूरे ईद का चांद हो गए हो। भाई थोड़ी देर हमारे साथ भी बैठो, हम कौन सा रोज रोज आने वाले हैं। एक काम करते हैं, क्यों ना हम सब कल घूमने के लिए चलें।
मधु अपने पति की तरफ देखकर इशारा करती है कि हाँ कह दो।
नहीं नहीं भाई साहब, ऐसे तो कुछ नहीं है, बस थोड़ा मसरूफियत ज्यादा है आजकल, लेकिन कोई बात नहीं, परसों आप लोग जा रहे हैं ना, चलो कल का दिन आपको दिया।
आशा का पति थोड़ा सा उदास हो गया। उसे ऐसा लगा जैसे कि उसने अपना एक दिन भीख की तरह उसे दिया है, पर उसने सोचा उसे कौन सा रोज रोज यहाँ आना है, चलो कोई बात नहीं, रिश्तेदार है, थोड़ा सा ऊंच नीच चलती है। नेहा को जब ये पता चलता है कि सब लोग घूमने जा रहे हैं, वो बहुत मुंह बनाती है, लेकिन मधु के इसरार करने पर वो हाँ बोल देती है और अगले दिन सब लोग घूमने के लिए जाते हैं।
वाह मौसी, शहर कितना अच्छा लग रहा है, कितनी बड़ी बड़ी बिल्डिंग है, ऐसा लग रहा है जैसे कि हम तो इनके सामने छोटे बौने हैं।
<laughs> भला ये कौन सा तरीका हुआ तारीफ करने का? भला हम क्यों बौने होते? मेरे पापा चाहे तो यहाँ पर भी एक फ्लैट खरीद सकते हैं। क्यों पापा, क्या मैं झूठ बोल रही हूँ?
बिल्कुल भी नहीं। मेरी बेटी जहाँ हाथ रखे मैं वहाँ फ्लैट ले लूँ। बेटा अभिषेक पहली बार शहर आया है, इसलिए उसे ये सारी चीजें बड़ी अच्छी लग रही हैं। कोई बात नहीं, होता है होता है।
अभिषेक मन मारकर चुप होकर बैठ जाता है। उसे लगता है जैसे कि वो कुछ भी बोलेगा तो नेहा उसकी हर बात को काट देगी। वो सब बहुत सारी जगह घूमते फिरते हैं, लेकिन हर जगह आशा के परिवार को ये बताया जाता है कि तुम लोगों ने शहर पहली बार देखा है और तुम इस तरीके से रिएक्ट कर रहे हो। शाम होने को थी। मधु ने खाने के लिए एक अच्छे से होटल को चुना। मधु का पति मधु को लेकर साइड में जाता है और उधर आशा का पति हाथ धोने के लिए उधर से ही गुजरता है। लेकिन मधु के पति और मधु की नजर उस पर नहीं पड़ती, लेकिन वो उन दोनों के बीच में हो रही बातचीत को सुन लेता है।
क्या जरूरत थी इतने महँगे होटल में लाने की? गाँव से उठकर आए हैं, कहीं पर भी खाना खिलाते तो अपने आप बड़ा ही महसूस करते। पैसा कमाती नहीं हो ना, इसलिए पता नहीं है कि कहाँ उड़ाने और कहाँ नहीं उड़ाने।
प्लीज अभी कुछ मत कहो, जो कहना है घर जाकर कहना, कहीं उन लोगों को शक ना हो जाए कि कुछ गड़बड़ है।
मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता कि उन्हें क्या लगता है, बस ये सोच लो कि आज का इतना खर्चा मेरा बेफालतू में हो गया।
इतनी बात सुनने के बाद आशा का पति चुपचाप वॉशरूम में चला जाता है। अब फिर सब लोग खाने की टेबल पर बैठे होते हैं।
भाई साहब, बुरा नहीं मानना, लेकिन एक छोटी सी चीज जानना चाहूँगा, आप साल भर का कितना कमा लेते हैं? यही डेढ़ से दो करोड़। लेकिन आप ये क्यों पूछ रहे हैं? आप बताइए आप कितना कमा लेते हैं? बस गुजारे लायक कमा ही लेते हैं। आपको तो पता है मैं तो जमींदार आदमी हूँ। दो मेरे आम के बाग हैं और एक अंगूर का बाग है, और दोनों ही सीजन पर आते हैं। बस हो ही जाती है तीन से चार करोड़ की इनकम।
ये सुनते ही मधु का पति आंख फाड़ कर आशा के पति की तरफ देखता है। खाना खाते हुए नेहा की चम्मच मुंह में ही अटक जाती है।
पर क्या बताएं भाई साहब, हम लोग ठहरे गांव के आदमी, सीधे साधे रहते हैं, दिखावा बिल्कुल भी पसंद नहीं है। अभिषेक का यहाँ एडमिशन हो जाएगा तो अपना हॉस्टल में रहेगा। घर में चार भैंसें बंधी हुई हैं, दो गायें हैं, घी दूध की कोई कमी नहीं है, और बारह बीघा का एक खेत है जिस पर एक घर के लिए गेहूं वगैरह सारी चीजें हो जाती हैं।
मधु का पति अच्छे से समझ गया था कि वो ये सब इसलिए कह रहा है क्योंकि उसने मधु और उसके बीच की बात को सुन लिया है। वो गुस्से में मधु की तरफ देखता है और खाना छोड़कर वहां से चला जाता है और नेहा भी अपने पापा के पीछे पीछे चली जाती है। आशा, मेरी बहन बुरा मत मानना, इनका स्वभाव ही ऐसा है। तुमने बिल्कुल सही कहा मधु, उनका स्वभाव ही ऐसा है, तभी वो इस तरह से कर रहे हैं। हम लोग ऐसा नहीं करते। माना हम बहुत पैसे कमाते हैं, लेकिन दिखावा क्यों करें? जब से मैं आई हूँ देख रही थी, लेकिन बोलने की हिम्मत नहीं हो रही थी मेरी बहन। तुम लोगों को शायद लगा कि गांव से उठकर ऐसे ही आ गए, पर ऐसा नहीं है। हम अपनी पूरी तैयारी के साथ आए थे। अगर तुम अपने घर पर ना भी ठहराती तो हम किसी होटल में भी आराम से ठहर सकते थे, पर मुझे लगा कि रिश्तेदारी में अपनापन होना बहुत ज़रूरी है। मैं बहुत शर्मिंदा हूँ।
अरे दीदी, आप क्यों शर्मिंदा हो? आपने हमारी मदद करी, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मैं बस आपको ये सब इसलिए बोला कि आप समझ सकें कि आपके सामने वाला बंदा अगर अच्छा दिख नहीं रहा तो इसका मतलब ये नहीं कि वो कमाता नहीं है या उसके पास पैसे नहीं है। सीधी सादी गांव की वेशभूषा में रहते हैं, जैसा देश वैसा भेष, हमें किसी चीज का बुरा नहीं लगता। बस अगर आप बोल देती तो ये सारे खर्चे मैं खुद उठा लेता।
खाने का सारा मजा किरकिरा हो चुका था, लेकिन उसके बावजूद भी आशा के पति ने वहां का सारा बिल पे करा, जो कि एक अच्छी खासी रकम थी। और फिर अलग से खाना पैक कराकर वो मधु के पति और बेटी के लिए लेकर आया और घर जाकर, जीजा जी, जब आपकी शादी मधु से हुई थी तब मुझे आप अपने जीजा जी कम और बड़े भाई जैसे ज्यादा लगे। आप लोग शहर आ गए, हम लोग गांव में रह गए, लेकिन क्या हम लोगों के दिल बदल गए, खून बदल गया या हम लोगों का रिश्ता बदल गया? कुछ भी तो नहीं बदला था, बस पैसा इंसान को बदल देता है। और शायद आपको ये लगा कि हम लोगों के पास कुछ नहीं है।
जानता हूँ मेरा व्यवहार आप लोगों के लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं था और मैं वहां से इसलिए उठकर चला आया क्योंकि मुझे शर्मिंदगी हो रही थी कि मैं अपने थोड़े से पैसे पर इतना इतरा गया, जबकि आप लोग इतना कमाने के बाद भी कितने सहज और सरल थे। मैं बहुत शर्मिंदा हूँ।
सभी लोग आपस में बैठकर अपने गिले शिकवे दूर करते हैं। नेहा भी अभिषेक को मदद करने का वादा करती है, लेकिन ये एक मुलाकात शहर की बहन और गांव की बहन के बीच में यादगार बन गई।